तो दोस्तों UPSTOX में अकाउंट खोलने के लिए आपको जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उस पर क्लिक करना है और इससे UPSTOX की जो ऐप है वो ऑटोमेटिकली डाउनलोड होगी। दोस्तों मैंने बेसिक्स ऑफ शेयर मार्केट वाली जो एक वीडियो बनाई थी उसमें भी मैंने ये लिंक डाल रखी है, तो मैं वहीं से इसको ओपन करता हूँ। दोस्तों इस तरीके से अब मुझे इंस्टॉल पे क्लिक करना है। दोस्तों अब ये इंस्टॉल हो चुकी है, मैं ओपन पे क्लिक कर देता हूँ और इस तरीके से हमारा ये पूरा का पूरा इंटरफेस खुल जाएगा। मुझे नया अकाउंट बनाना है तो मैं जाऊंगा क्रिएट एन अकाउंट पे, यहाँ मैं क्लिक करता हूँ। इस तरीके से अब मुझे साइन अप करने का आएगा, तो यहाँ मैं email ID and mobile number डाल के ओटीपी इस पे जनरेट करता हूँ। दोस्तों मैंने ईमेल आईडी और नंबर डाल दिया है, अब सेंड ओटीपी पे क्लिक करता हूँ तो ओटीपी मुझे लेनी है। दोस्तों ओटीपी आ चुकी है, उसके बाद साइन अप पे मैं क्लिक कर दिया। इसके बाद दोस्तों यहाँ PAN and date of birth मांग रही है, तो मैं PAN and date of birth भरता हूँ। दोस्तों PAN number and date of birth के बाद मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। अब इस तरीके से ये वैलिडेट करेगा। वैलिडेट करने के बाद दोस्तों इस तरीके से पर्सनल क्वेश्चनर खुलती है, जिसमें देखिए अब यहाँ है जेंडर, मैंने मेल भर दिया। What is marital status, single. What is your annual income, अब जो भी एनुअल इनकम है वो हम यहाँ पे डाल देंगे। मैं एक लाख से पाँच लाख डाल रहा हूँ। What is your trading experience, अब लेस देन वन ईयर अगर मेरी ट्रेडिंग एक्सपीरियंस है, नए बंदे के लिए खोल रहा हूँ तो लेस देन वन ईयर है, ठीक है। Are you politically exposed, no. What is your occupation, यहाँ पे देखिए चेकलिस्ट है कि आप क्या हैं। मैं जिनका भर रहा हूँ वो स्टूडेंट हैं, तो उनका मैंने स्टूडेंट पे क्लिक कर दिया। Your father's name as per your PAN card, तो अब ये पैन कार्ड पे जो फादर्स के नेम है जिस तरीके से उसमें स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है, वही नाम यहाँ पे भरना है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, is your country of tax resident other than India, नहीं, हमारी तो जो टैक्स कटेगी वो इंडिया में ही कटेगी। और इसके बाद ये डिक्लेरेशन अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। उसके बाद I accept the above declaration, इस पर करके आपको नेक्स्ट पे क्लिक करनी है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको कहाँ कहाँ प्रेफरेंसेस आपकी क्या है, आप इक्विटी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं या फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेडिंग करना चाहते हैं या कमोडिटी में ट्रेडिंग करना चाहते हैं। अब फ्यूचर एंड ऑप्शन क्या होता है, कमोडिटी क्या होती है, कभी दूसरी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। बट जनरली मैं क्या करता हूं, अगर आपको सिंपल अगर शेयर मार्केट में ही इन्वेस्ट करना है, शेयर मार्केट का मतलब लोग समझते हैं इक्विटी में इन्वेस्ट करना, तो हम इक्विटी रहने देंगे। बट मैं इस केस में तीनों को टिक कर रहा हूँ। अगर आप सिर्फ इक्विटी पे टिक करेंगे तो आपको इनकम स्टेटमेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको तीनों चाहिए तो आपको इनकम स्टेटमेंट की जरूरत पड़ेगी।
उसके बाद देखिए यहाँ दो है, एक प्रायोरिटी प्लान है और बेसिक प्लान है। जनरली ये स्टूडेंट हैं, इनको बहुत ज़्यादा लिवरेज की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये डेली ट्रेडिंग नहीं करेंगे, तो मैं बेसिक प्लान लेता हूँ। लेकिन अगर आपको डेली ट्रेडिंग करनी है तो आपको लिवरेज का बहुत बड़ा महत्व है। अब लिवरेज क्या होती है वो मैंने आपको एक अलग वीडियो में समझाया है, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन एंड आई बटन पे मिल जाएगा। तो मैं इनको बेसिक रहने देता हूँ। तो दोस्तों अब मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। देखिए आ गया congratulation, here is your chance to win a free stock. मैं येस कर देता हूँ, चलो ठीक है। अब यहाँ पे आपकी बैंक अकाउंट की डिटेल भरनी है, तो इसमें अकाउंट होल्डर के name, IFSC code, bank account number, ये तीन चीज़ भरनी है। दोस्तों ये डिटेल भरने के बाद मैं आगे बढ़ता हूँ। अकाउंट टाइप देखिए सेविंग है। अब मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर रहा हूँ। दोस्तों अब टाइम है कि हम अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करें। तो इसमें देखिए दोस्तों क्या क्या मांग रही है। सबसे पहले सिग्नेचर मांग रही है, तो आपको क्या करना है, ये सारे डॉक्यूमेंट आपको अपने फ़ोन में या फिर लैपटॉप में जिस पे भी आप ये काम कर रहे हैं उस पे आपको सेव रखने हैं। और देखिए जो फॉर्मेट होगा वो पीएनजी या जेपीजी होगी, लेकिन 15 एमबी से कम होनी चाहिए। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। दोस्तों ये मैंने सिग्नेचर अपलोड कर दिया। अब मुझे इनकम प्रूफ अपलोड करनी है, तो यहाँ पे मुझे इनकम प्रूफ के टाइप सेलेक्ट करने हैं। इनकम प्रूफ में आप आईटी रिटर्न लास्ट दो साल के, फॉर्म 16 लास्ट दो साल के, बैंक स्टेटमेंट लास्ट सिक्स मंथ के, सैलरी स्लिप लास्ट सिक्स मंथ के, या कुछ और जो भी आपको लगे, जैसे आप गवर्नमेंट पेपर पे जो आई रिटर्न होती है वो सारी चीज़ें भी आप अपलोड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आईटी रिटर्न सेलेक्ट कर रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पे हम टैप टू अपलोड करेंगे। देखिए सिंस दो हैं तो दो पीडीएफ होंगे आईटी रिटर्न एक्नॉलेजमेंट के, तो मैं यहाँ पे ऐड कर लूँगा। तो देखिए ये दूसरी भी यहाँ पे अपलोड हो जाएगी। तो इस तरीके से इस दोनों पे मैं क्लिक करूँगा और अपलोड करूँगा। दोस्तों ये दो साल की आईटीआर अपलोड करने के बाद यहाँ पे देखिए फुल नेम मांग रहा है। फुल नेम देने के बाद मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। दोस्तों यहाँ हमें अपनी जो डिजी लॉकर अकाउंट मर्ज करनी है। दोस्तों अब देखिए मैं यहाँ पे क्लिक करने वाला हूँ, उससे पहले आपको इंश्योर करना होगा कि जो आधार आपका है उससे आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए और वो मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए। मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ देखिए आधार नंबर मांग रही है, तो आधार नंबर मैं यहाँ पे इंटर करता हूँ। आधार नंबर मैंने इंटर कर दिया है। अब मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। अब हमें ओटीपी यहाँ डाल के कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए हम अलाउ पे फिर से क्लिक करेंगे, क्योंकि ये आधार का डेटा लेगी अपस्टॉक डिजी लॉकर से। दोस्तों अब हमें फ़ोटो लेनी है और अपनी लोकेशन शेयर करनी है। तो इसमें दोस्तों बस एक चीज़ ध्यान रखना है कि यहाँ फ़ोटो अपलोड नहीं होगी, यहाँ पे आपको तुरंत पिक्चर आपको लेनी पड़ेगी। तो मैं टेक ए पिक्चर पे क्लिक करता हूँ, फिर मैं प्रोसीड पे क्लिक कर रहा हूँ।
दोस्तों फोटो लेने के बाद मैं शेयर लोकेशन पे जा रहा हूँ और इसमें कुछ नहीं करना है, ये ऑटोमेटिक आपकी लोकेशन ले लेगी। सिर्फ आपको UPSTOX को अलाउ कर देना है डिवाइस की लोकेशन लेने के लिए। देखिए your device location was captured. अब मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। दोस्तों यहाँ रेफर करने का ऑप्शन आ रहा है, मैं इसे स्किप करता हूँ। दोस्तों इसके बाद फिर से हमारा ईमेल एड्रेस का कंफर्मेशन मांग रहा है, तो देख लीजिए यहाँ ऑटोमेटिक ये टाइप ठोकाया है। हमें सिर्फ उसमें स्पेलिंग एरर चेक कर लेनी है कि सब ठीक है कि नहीं, और उसके बाद हमें गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। अब दोस्तों हमारे ईमेल पर एक ओटीपी आएगा। दोस्तों ओटीपी डालने के बाद मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। दोस्तों मैं साइन अप पे क्लिक कर देता हूँ। देखिए इसकी क्या विशेषता है वो लिखी हुई है कि ये फ्री ट्रेडिंग अकाउंट है और इसमें अनलिमिटेड ब्रोकरेज जो क्रेडिट होगी तीस दिनों के लिए वो फ्री है, लेकिन उसमें कुछ कंडीशंस हैं। और free equity delivery trade for life मतलब क्या हुआ, अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपको कोई भी ब्रोकरेज चार्जेज नहीं देनी है अगर वो लॉन्ग टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म मतलब एटलीस्ट टी प्लस टू के बाद की है। तो दोस्तों उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है कि आपका मोबाइल नंबर क्या आधार कार्ड से लिंक है, यहाँ पे मेरे पास है तो मैं येस पे क्लिक करता हूँ और कंटिन्यू करता हूँ। उसके बाद दोस्तों फिर से मुझे कंटिन्यू पे क्लिक करना है और देखिए अब e sign with Aadhaar OTP, इस पर मैं क्लिक करूँगा। दोस्तों उसके बाद इस तरीके का ऑप्शन खुल जाएगा जहां ई साइन नाउ पे मैं क्लिक करूंगा और यहां पे एक सिक्योरिटी कोड भेजा जाएगा हमारे मोबाइल नंबर पे। दोस्तों ओटीपी आ चुका है, उसको मैंने सबमिट कर दिया। दोस्तों सबमिट करने के बाद ये पूरी की देखिए अग्रीमेंट फॉर्म जो है, जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म भी कह सकते हैं, ये खुल गई है। मुझे सिर्फ एक बार साइन नाउ पे क्लिक करनी है। देखिए ऑटोमेटिक प्रीफिल होती है। मैं साइन नाउ पे क्लिक कर रहा हूँ और मुझे यहाँ पे ऑथराइज कर देना है, यहाँ पे आधार नंबर डालना है। दोस्तों आधार नंबर मैंने डाल दिया है, सेंड ओटीपी पे क्लिक कर रहा हूँ। दोस्तों ओटीपी आने के बाद मुझे वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करनी है और इस तरीके से ये पूरी की पूरी फॉर्म हमारी साइन हो जाएगी। दोस्तों देखिए साइन सक्सेसफुली आ गई। दोस्तों देखिए उसके बाद इस तरीके की आपकी स्टेटस दिखेगी कि आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो चुकी है। अब जब अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगी तब आप इस पर ट्रेडिंग या आप इन्वेस्टिंग शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर से आपसे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए मैं Ritish Raj signing off. Thank you so much.